नमस्कार, NMF News पर आप सभी का बहुत स्वागत। मैं हूं आपके साथ अभिषेक पुंडीर। उत्तर प्रदेश की नौ विधानसभा सीटों पर उपचुनाव हुआ, जिनमें से एक सीट थी मुजफ्फरनगर की मीरापुर, जहां bjp के सहयोग से आरएलडी जयंत चौधरी की जो पार्टी है वो इस चुनाव में उतरी थी। इस चुनाव की चर्चा पूरे देश में हुई मीरापुर सीट की, क्योंकि वहां की एक वीडियो, कुछ तस्वीरें वायरल हुई जिसमें एक दरोगा पिस्टल ताने हुए कुछ महिलाओं के ऊपर खड़ा दिखाया गया। हालांकि वो क्लिप अधूरी थी, वो क्लिप काट कर डाली गई थी। अखिलेश यादव हों या फिर विपक्ष के तमाम नेता हों, कि किस तरीके से प्रशासन वोट नहीं डालने दे रहा है, किस तरीके से प्रशासन तंग कर रहा है। हालांकि पुलिस ने बाद में पूरा वीडियो मुहैया करवाया गया, पुलिस वालों को जो है जैकेट पहननी पड़ी, बुलेट प्रूफ जैकेट पहननी पड़ी, जितनी पत्थरबाजी वहां हो रही थी वो वीडियो काट कर डाला गया, वो एक अलग बात है। लेकिन अब owaisi उसी मामले पर फिर से, जो घिसी पिटी राजनीति उनकी पहली है, उसी पर राजनीति करने के लिए फिर से आए हैं। ट्विटर पर उन्होंने लिखा है, मीरापुर मुजफ्फरनगर के ककरोली गांव के में झूठे केस लगाकर उनकी पार्टी के कार्यकर्ताओं को निशाना बनाया जा रहा है। कम से कम आज 80 कार्यकर्ताओं पर केस लगाया गया। वो खवातीन जिन्होंने चुनाव के दौरान पुलिस की गुंडागर्दी के खिलाफ हिम्मत दिखाई थी, उन पर भी झूठे मुकदमे लगाए गए। योगी का प्रशासन नहीं, कुशासन है।
हम्म हम्म।
लेकिन यो रोहित, जब प्रशासन ने वो वीडियो उपलब्ध करवाया गया, उसमें दिखाया गया कि किस तरीके से पहले पत्थरबाजी की गई और जब पुलिस का एक्शन करने का नंबर आया तो महिलाओं को आगे करके खड़ा कर दिया गया।
देखिए
अब owaisi ये ट्वीट कर क्या जताना क्या चाहते हैं?
मैं बता रहा हूँ वैसे क्या जताना चाह रहे हैं, लेकिन उससे पहले आपने प्रशासन की तरफ से वीडियो का जिक्र किया।
जी,
प्रशासन को छोड़िए, अखिलेश यादव ने जो ट्वीट किया था वीडियो ए, ए, एक मिनट छियालीस सेकंड का, भाई साहब से गलती हो गई और उसमें दिख गई पत्थरबाजी, तो उन्होंने जल्दी से, अब एलन मस्क का धन्यवाद करना चाहिए कि पैसा ले रहे हैं तो वो ये सुविधा दे रहे हैं कि आप एडिट कर सकते हैं, तो भाई साहब ने तुरंत एडिट किया।
वो भी फिर काट के उन्होंने ट्वीट किया, दे रहे हैं। हम्म।
पहले का मामला होता तो डिलीट हो जाता, तब फिर ये सवाल उठते डिलीट क्यों हो गया।
हम्म। हम्म।
हालांकि एडिटेड दिखाता है ट्विटर पे, तो एडिट कर दिया गया, एडिट करके वो क्लिप हटा दी गई और फिर ये बताने की कोशिश की गई पुलिस अत्याचार कर रही है, और उसी के आधार पर अब असदुद्दीन ओवैसी ज्ञान दे रहे हैं।
हम्म।
दरअसल बात ऐसी है ना कि कोई पहला मैटर नहीं है। पहले पथराव कर लीजिए, पहले आ, पुलिस वालों पर चढ़ाई कर लीजिए।
नहीं, उन महिलाओं को भी गिरफ्तार कर, उन महिलाओं के ऊपर भी केस दर्ज कर लिया गया है।
सुनिए मेरी बात सुनिए पहले पूरा, पहले पथराव कर लीजिए या पथराव के लिए घर वालों को निकाल दीजिए, और उसके बाद जब आप पर एक्शन शुरू हो जाए, अरे भाई हम हम तो मुसलमान हैं, हम तो मुसलमान हैं, हमारे ऊपर अत्याचार कहे हो रहा है, हम अल्पसंख्यक हैं। तुम ही अल्पसंख्यक हो इस देश में और कोई नहीं है।
हम्म।
हम अल्पसंख्यक हैं, हम पे अत्याचार क्यों हो रहा है, हम मुसलमान हैं इसलिए हमको मारा जा रहा है। चलिए ठीक है, फिर भी मान लिया कि चलिए मुसलमान हैं इसलिए अत्याचार हो रहा है, वोट डाल भी लेते तो owaisi और अखिलेश यादव को ये समझना चाहिए था कि कुंदरकी वाले आपको दे देते अगर आप आपके इतने ही सगे थे तो मीरापुर की जो आप बात कर रहे हैं तो कुंदरकी वाले आपको दे देते कि भैया owaisi की पार्टी को दे देता हूँ, अखिलेश भैया को दे देता हूँ, क्योंकि उनके पिताजी और अखिलेश जी ने हमारे लिए बहुत काम किया है।
हम्म। हम्म।
तो ये owaisi और owaisi जैसे नेताओं की काम काम केवल एक ही है कि पहले जो सच्चाई उसको छुपा लो और फिर क्या कहते हैं जब एक्शन हो तो उसको
नहीं रोहित, इस घिसी पिटी राजनीति पर कब तक ज़िंदा रहेंगे जब result नहीं मिल रहा उस यार राजनीति का?
अरे ऑल इंडिया मुस्लिम इत्तेहादुल मुसलमीन जब नाम है तो और किसकी राजनीति करेंगे?
मुसलमीन।
वो जैन धर्म की जाके करेंगे, वो क्या कहते हैं मेघवाल की जाके राजस्थान में बात करेंगे, या फिर वो आदिवासी की बात करेंगे या किसी दलित की बात करेंगे।
हम्म। अरे भैया सफलता नहीं मिल रही है उस पर तो बदल दीजिए कुछ।
तो तो मुसल वो हैदराबाद जीत रहे हैं ना, हैदरा उनको उतना ही चाहिए भाई।
बस।
हैदराबाद जीतेंगे वहीं से अपनी दुकान चलाते रहेंगे, हर बार हैदराबाद जीत के पूरे देश में दुकान चलाते रहेंगे।
हम्म।
बात तो आप कीजिए ना फिर, आप क्या कहते हैं, और सच हो तो बात कर लीजिए, हम कह रहे हैं सच हो तो बात कीजिए। अगर आ, पुलिस कस्टडी में टोटी में किसी लड़के की आ, जान चली गई थी तो उस पर भी हम सवाल उठा रहे हैं, लेकिन जब क्या कहते हैं अतीक अहमद पर बुलडोजर चल रहा है उस पर सवाल उठाओगे तब तो भाई फिर बुरा हो जाएगा।
हम्म। ठीक है।
आप मुख्तार चलिए, किसी के आ, मौत के बाद आ, सभी गिलवे गिले सिकवे उसके अपराध माफ़ कर दिए जाते हैं, वहाँ जाना जरूरी है कि चलो जनाजे में या उसके अंतिम यात्रा में अंतिम संस्कार में पहुँचना जरूरी है।
हम्म।
लेकिन क्या आप ऐसे भी लोगों की जनाजे में जाते हैं जो कि मजलूम हों, जो कि गरीब हों, और उनके जनाजे में हम शामिल होते हैं? आप ना ना हाँ तो वही तो है ना, आप मुख्तार अंसारी के जनाजे में जाते हैं और बढ़िया से वहाँ पर बोटी नोचते हैं, तो आप क्या बताने की कोशिश करते हैं?
जाते होंगे शायद फ़ोटो नहीं डालते होंगे। हाँ।
तो ये owaisi हैं और पंद्रह मिनट मुझे लग रहा है कि ये पंद्रह मिनट का पूरा वीडियो पूरा माहौल देख लेते तो समझ में आ जाता।
निकल गई पंद्रह मिनट।
इन्होंने केवल पंद्रह सेकंड देखा, हमको लग रहा है ये जो पंद्रह मिनट का जो पूरा मामला था ना, इनको पूरा देखना था।
हाँ।
दोनों भाई तो पंद्रह मिनट को बहुत प्यारे हैं ना, पंद्रह मिनट इनको चाहिए।
हम्म।
तो ये पंद्रह सेकंड वाले में ये हमको लग रहा है नवनीत राणा वाली बात मान गए कि पंद्रह सेकंड का देख लेता हूँ, उसी में अपना एजेंडा सेट कर लेते हैं, उसी में एजेंडा सेट कर लिया।
काफ़ी है उतना ही। चलिए, प्रशासन ने जिस तरीके से इन हुड़दंगियों पर कार्रवाई की, उस पर आपका क्या कहना है?
देखिए, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि प्रशासन एकदम सही ही होगा, मैं ये भी नहीं कह रहा हूँ कि जो लोगों पर एफ I R दर्ज की गई है वो भी पूरा सही होंगे।
हम्म। हम्म।
जांच का विषय है, अब जांच के अंदर है, जांच होगी, आपको संविधान पर भरोसा है तो जांच के अंदर जो तय होगा वो देखा जाएगा, क्या सच निकलता है क्या नहीं।
हम्म।
हालांकि मैं हर बार मैं, मैं संविधान मोदी जी खत्म कर देंगे तो फिर तो maharastra जीत लेना चाहिए था ना इन्हें, और उत्तर प्रदेश भी जीत लेना चाहिए था नौ की नौ सीट।
संविधान तो मोदी जी खत्म कर देंगे। हाँ।
बाकी की मैं ये बात कह रहा हूँ कि मैं हमेशा से प्रशासन को ये नहीं कहता हूँ कि क्लीन चिट दे रहा हूँ प्रशासन सही है। प्रशासन कई जगह खामियाँ रहती हैं, प्रशासन कई जगह खुंदक में काम करता है, प्रशासन कई जगह अपनी भड़ास निकालने की कोशिश करता है, लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि योगी जी फ़ोन पर कर करके कह रहे हैं कि ऐसा सुनो उनको निकलने मत देना, उनको मारने मत।
हम्म। हम्म।
अरे यही था तो करहल जीत लेते, आपकी तो साख और दांव पे लगी थी ना करहल पे, करहल जीत लेते अगर ईवीएम ही वो करना था और वोट नहीं डालने देना था। सब बहुत पुलिस है ना, करहल की पूरी पुलिस खड़ा कर देते, जो जो वोटर हैं आ, क्या कहते हैं अखिलेश यादव के कि सबके घर पे एक एक खड़े हो जाओ अरेस्ट कर लो और किसी को जाने मत देना नेटवर्क जाम कर दो।
हम्म। हम्म।
तो हो सकता था ना करहल हारते तब तो अखिलेश की राजनीति पर सवाल उठते।
हम्म।
<coughs> तो ये भाई जो अब बात चलने लगी है इन बातों से आगे बढ़ गया।
अब इनका कोई मतलब वास्ता रह नहीं गया, क्योंकि प्रशासन है, प्रशासन के ऊपर जब आपने पत्थरबाजी की, एक वीडियो भी सामने आया था जब पुलिस से पूछा गया कि दोबारा गया था कुछ करके।
अच्छा चलिए। इम्तिया इम्तियाज़ जलील की सीट पे वारिस पठान की सीट पे किसने रोका था वोटिंग? सबने वोट किया ना।
रोहित ऐसे नहीं बोलते, मामला उत्तर प्रदेश का, maharastra पे नहीं जाना है।
नहीं मैं कह रहा ठीक है उत्तर प्रदेश का आप यही कह रहे हो कि हार जाते अगर वोट डालने जाते हैं।
हाँ।
इम्तियाज़ जलील और वारिस पठान बहुत सोच समझ के आपने उनको
अब लोग तो ये भी कह रहे हैं कि इम्तियाज़ जलील ने owaisi को जलील करवा दिया, तो ये तो ये थोड़ा ही कहा जाएगा फिर।
जलील करवाए भाई। क्या क्या बड़े बड़े इम्तियाज़ जलील तू ये कर देगा, वो उनकी भाषा ऐसे है, तू वो कर देगा, तू इनको जवाब देगा, वो मोदी को तू जवाब देगा, बहुत बातें कर रहे थे।
हाँ। मोदी।
हाँ और तू बहुत बातें कर रहे थे असदुद्दीन से, क्या हुआ, खुद ही जलील करवा दिया। एक कैंडिडेट जीता, उससे इम्तियाज़ जलील वारिस पठान से बहुत अच्छा तो आपका वो कैंडिडेट निकल गया जो, जो जीत दर्ज कर गया।
हम्म। हम्म अब्दुल अब्दुल करके कुछ नाम है।
अच्छा और वारिस पठान और इम्तियाज़ जलील की सीट पर किसने मुसलमानों को रोक दिया था वोट डालने से, वहाँ क्यों नहीं जीत पाई I am I am?
हम्म।
बहुत आप मीरापुर की बात कर रहे हैं, अखिलेश यादव के बहुत पिछलग्गू बन रहे हैं, तो वहाँ पर क्यों नहीं जीत पाए?
वहाँ इंडिया अलायंस वालों ने, वहाँ इंडिया अलायंस वालों ने साजिश रची है।
पाँचवें नंबर पर है आपका कैंडिडेट, इतना बड़ा नाम है, पाँचवें नंबर पर है। योगी को क्या क्या नहीं बोला आपने उस कैंडिडेटों ने।
वहाँ
तो भाई अपने पे काम कीजिए। एक हैदराबाद की सीट जीत कर राजनीतिक फलक पर छाने की जो कोशिश कर रहे हैं और मोदी से टक्कर लेने आप चले हैं, उससे टक्कर लेने से पहले मुझे लग रहा है कि आप अपने मैनेजमेंट को सुधारिए।
बिल्कुल।
और ये पंद्रह मिनट का जो आप बात करते हैं उस पर विश्वास रखिए, पंद्रह मिनट की पूरी चीज़ें देखिए, पंद्रह सेकंड में काम मत निपटाइए, वो काम निपटाने के लिए नवनीत राणा है।
मैं मैं हम्म। तो ये जो घिसी पिटी राजनीति owaisi साहब करते हैं, शायद जो मुसलमान मुसलमान करते हैं, अगर विस्तार पार्टी का करना है तो हिंदू मुसलमान करना होगा, हिंदुओं को साथ लेकर चलना होगा। जिस तरीके से bjp ने भी कुंदरकी के, bjp ने भी कुंदरकी के मुसलमानों को साथ लिया है, उनके लिए काम किया है और अपनी एक जगह बनाई है, एक पैठ बनाई है, तभी ये मुमकिन हो पाया कि साठ परसेंट मुस्लिमों वाली सीट में
नहीं, हिंदू इनके साथ नहीं आएगा, मैं फिर बता रहा हूँ। खत्म करने से पहले आपने हिंदू मुसलमानों का जो जिक्र किया, मैं कह रहा हूँ ये मुसलमान ही मुसलमान करें, लेकिन ये केवल अशराफ मुसलमानों की बात ना करें, जो मुसलमान owaisi owaisi अशराफ मुसलमान है उच्च कोटि के, ठीक है, तो अशराफ मुसलमानों की बात ना करें।
पसमानदा की भी बात करें। हाँ हाँ हाँ।
ये जो क्या कहते हैं उत्तर प्रदेश के कोने में या हैदराबाद या तेलंगाना के कोने में जो आ, काम कर रहा है दस रुपये बीस रुपये पचास रुपये के लिए पसमानदा है, नट है, जो कि गड्ढा खोदने वाला है आपके जहाँ, उसकी भी बात कीजिए भाई साहब।
हम्म हम्म
इम्तियाज़ जलील और वारिस पठान की बात मत कीजिए, मैं ये कहने की कोशिश कर रहा हूँ बस।
हम्म।
आप मुसलमान ही मुसलमान कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन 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 ढाई सौ जातियाँ, उन ढाई सौ जातियों की बात है, आप अशराफ की बात करते हैं कि भैया जो उच्च कोटि के हैं बस उनकी बात होगी।
अच्छा, तब भी सफलता मिल सकती है। हम्म हम्म। अगर सारे मुसलमानों को भी साथ लेकर चलें तो शायद रोहित का ऐसा मानना, मेरा तो मानना फिर भी नहीं है कि आपको सफलता मिल सकती है, हैदराबाद के बाहर विस्तार मिल सकता है। और अब कम से कम नतीजों पर जो मैंडेट जनता ने दिया है उस पर फोकस करिए, कमियों को देखिए कि कहाँ आपकी कमियाँ हैं, उसी पुराने घिसा पिटा जो ढर रहा है उस पर मत चलिए। रोहित, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। दर्शकों, चर्चा कैसी लगी कमेंट कर जरूर बताइएगा। नमस्कार।